हेलो स्टूडेंट्स, तो आज मैं जो किताब आपको पढ़ कर के सुनाने जा रहा हूँ उस किताब का नाम है Pita Ke Patra पुत्री के नाम, और ये किताब लिखी हुई है जवाहरलाल nehru के द्वारा। तो जब जवाहरलाल nehru स्वतंत्रता संग्राम के दौरान जेल में रह रहे थे तो उस दौरान वो अपनी बिटिया Indira Gandhi को बहुत मिस करते थे, और उन्हीं दिनों में उन्होंने कुछ चिट्ठियाँ लिखी थी Indira Gandhi के नाम। और इस चिट्ठियों में एक किशोर मन के बच्चे के अंदर में जो भी सवाल उठते हैं दुनिया के बारे में, जीवन के बारे में, प्रकृति के बारे में, इतिहास के बारे में, उन सब का बड़े अच्छे से उन्होंने सिलसिलेवार तरीके से जवाब लिखा है। तो ये सारी चिट्ठियाँ उसी में से हैं। तो इसमें से बहुत सारे चैप्टर मैंने पहले भी रिकॉर्ड करके डाला है, मैं जल्दी ही इसकी एक प्ले लिस्ट बना करके उसका अनाउंसमेंट करूँगा। आज हम लोग देखेंगे इसमें कि उन्होंने जातियों के बारे में क्या बताया है। हम सब लोग समाज में रहते हैं, हम सब लोगों की कोई ना कोई जाति है। कोई ब्राह्मण है, कोई राजपूत है, कोई भूमिहार है, कोई बंगाली है, कोई बैकवर्ड है, कोई फॉरवर्ड है, कोई बनिया है, कोई लोहार है। तो अलग-अलग जातियां हैं ना, और ये जातियां लगभग सारे रिलीजन्स में पाई जाती हैं। तो जवाहरलाल nehru ये बता रहे हैं कि आखिर हमारे समाज में जातियों वाले कंसेप्ट की अवधारणा शुरू कैसे हुई, जातियां कैसे बनी। तो आज हम लोग ये जानेंगे। nehru जी कहते हैं कि मैंने अपने पिछले खतों में तुम्हें बतलाया है कि शुरू में जब आदमी पैदा हुआ तो वो बहुत जानवरों से मिलता था। धीरे धीरे हजारों वर्षों में उसने तरक्की की और पहले से ज़्यादा होशियार हो गया। पहले वह अकेले ही जानवरों का शिकार करता होगा, जैसे जंगली जानवर आज भी करते हैं। कुछ दिनों के बाद उसे मालूम हुआ कि आदमियों के साथ एक गिरोह में, एक ग्रुप में रहना ज़्यादा अक्ल की बात है। उसमें जान जाने का डर भी कम है। एक साथ रह कर के वो ज़्यादा मजबूत हो जाते थे और जानवरों या दूसरे आदमियों के हमलों का ज़्यादा अच्छी तरह से मुकाबला कर सकते थे। जानवर भी तो अपनी रक्षा के लिए अक्सर झुंडों में रहा करते हैं, रहते हैं ना, जैसे कि भेड़, बकरियां और हिरन, यहाँ तक कि हाथी भी झुंडों में ही रहते हैं। जब झुंड होता है तो उनमें से एक जागता रहता है और उनका पहरा देता रहता है। तुमने भेड़ियों के झुंड की कहानियाँ पढ़ी होंगी। रूस में जाड़ों के दिनों में वे झुंड बांध करके चलते हैं और जब उन्हें भूख लगती है, जाड़ों में उन्हें ज़्यादा भूख लगती है, तो वे आदमियों पर हमला भी कर देते हैं।
एक भेड़िया कभी आदमी पर हमला नहीं करता, लेकिन उनका झुंड इतना मजबूत हो जाता है कि वह कई आदमियों पर भी हमला कर बैठता है। तब आदमियों को अपनी जान बचा करके भागना होता है और अक्सर भेड़ियों और बर्फ़ वाली गाड़ियों में बैठे हुए आदमियों में दौड़ होती है। तो इस तरह पुराने ज़माने के आदमियों ने सभ्यता में जो पहली तरक्की की वह था मिल करके झुंडों में रहना, है ना। इस तरह जातियों या ये कह लें एक शब्द है फिरकों की बुनियाद पड़ी। अब वे साथ साथ काम करने लगे, वे एक दूसरे की मदद करते रहते थे। हर एक आदमी अपनी जाति का ख्याल रखता था और तब अपना ख्याल रखता था। अगर जाति पर कोई संकट आता तो हर एक आदमी जाति की तरफ से लड़ता था, और अगर कोई आदमी जाति के लिए लड़ने से इनकार कर देता तो उसे बाहर निकाल दिया जाता था। ये एक छोटा सा ड्राइंग आप देख सकते हो कि किस तरह से दो ग्रुपों में, दो जातियों में लड़ाई को पिक्चराइज करने की कोशिश की गई है। अब अगर बहुत से आदमी एक साथ मिलकर काम करना चाहते हैं तो उन्हें कायदे के साथ काम करना होगा। कायदे का मतलब है some set of disciplines, rules. अगर हर एक आदमी अगर हर एक आदमी अपनी मर्जी के मुताबिक काम करे तो वह जाति बहुत दिन नहीं चलेगी। अगर जाति को बहुत दिनों तक चलना है, जिंदा रहना है, तो उसे एक डिसिप्लिन को फॉलो करना होगा। इसीलिए किसी एक को उनका सरदार बनना पड़ता है। आखिर सरदार क्यों बनना होता है? सरदार इसलिए बनना पड़ता है कि एक सरदार होगा, एक लीडर होगा, एक मुखिया होगा, तो बाकी सब उसकी बात मानेंगे, उसके नियम के हिसाब से चलेंगे। मनुष्यों के बारे में क्या कहें, जानवरों के झुंडों में भी तो सरदार होते हैं, होते हैं ना। तो जातियों में वही आदमी सरदार चुना जाता था जो सबसे मजबूत होता था। इसीलिए उस ज़माने में बहुत लड़ाई करनी पड़ती थी। जब ये चुनाव करना होगा कि भाई किसी ग्रुप में, किसी समूह में सबसे ताकतवर कौन है, तो कुछ कंपटीटर एक दूसरे के सामने खड़े हो सकते हैं ना, ये क्लेम करने को कि मैं मजबूत हूँ, मैं बहादुर हूँ। अगर एक आदमी, एक आदमी नहीं, अगर एक जाति के आदमी आपस में लड़ने लगे तो जाति नष्ट हो सकती है, इसका डर रहेगा। इसीलिए सरदार देखता रहता था कि लोग आपस में न लड़ पावें, यूनाइटेड होकर के रहें, एक साथ रहें। हाँ, एक जाति दूसरी जाति से लड़ सकती थी और लड़ती भी थी। ये तरीका उस पुराने तरीके से अच्छा था जब हर एक आदमी अकेला ही लड़ता था। ग्रुप बन जाने पर क्या होता है ना कि ताकत बढ़ जाती है। जैसे पांच उंगलियों को इकट्ठा कर लो तो मुट्ठी बन जाती है, तो मुट्ठी में ज़्यादा ताकत होती है।
अब ये बात ज़रा सोच करके देखो कि इन जातियों में एक ग्रुप से दूसरे ग्रुपों के बीच में लड़ाइयाँ क्यों होती होंगी। तो एक तो ये बात हो गई कि श्रेष्ठता साबित करनी है कि मैं श्रेष्ठ हूँ, मैं तुमसे ज़्यादा पावरफुल हूँ, या मैं अपने ग्रुप का मुखिया हूँ तो मैं तुम्हारे भी ग्रुप का मुखिया बनना चाहता हूँ। दूसरी बात ये हो सकती है कि दूसरे ग्रुप के पास में अगर कोई चीज़ ज़्यादा है, कोई संपत्ति ज़्यादा है, जानवर ज़्यादा हैं, सोने चांदी ज़्यादा है, तो ऐसे में पहला ग्रुप उससे लड़ाई की बात सोच सकता है उन चीज़ों पर कब्जा करने के लिए। तो शुरू शुरू की जातियाँ बड़े बड़े परिवारों की तरह रही होंगी, उसके सब आदमी एक दूसरे के रिश्तेदार होते होंगे। ज्यों-ज्यों ये परिवार बढ़े, जातियाँ भी बढ़ी। उस पुराने ज़माने के आदमी का जीवन बहुत कठिन रहा होगा, खास कर जातियाँ बनने के पहले। न उनके पास कोई घर था, न कपड़े थे। हाँ, शायद जानवरों की खालें पहनने को मिल जाती हों। और उसे बराबर लड़ना पड़ता रहा होगा अपने भोजन के लिए, या तो जानवरों का शिकार करना पड़ता था या जंगली फल जमा करने होते थे। उसे अपने चारों तरफ दुश्मन ही दुश्मन नजर आते होंगे। प्रकृति भी उसे कभी-कभी दुश्मन मालूम होती होगी। आंधी आ जाए, तूफान आ जाए, ओले गिरने लगे, बर्फ गिरने लगे और क्या भूकंप आ जाए, तो बेचारे की दशा कितनी दीनहीन हुआ करती होगी कि ज़मीन पर रेंग रहा है और हर एक चीज़ से डरता है, इसलिए कि वह कोई बात समझ नहीं सकता। अगर ओले गिरते तो वह समझता कि कोई देवता बादल में बैठा उस पर निशाना मार रहा है। वो डर जाता था और उस बादल में बैठे हुए आदमी को खुश करने के लिए कुछ न कुछ करना चाहता था जो उस पर ओले, पानी और बर्फ गिरा रहा था। तो यहाँ से ही भगवान की संकल्पना भी शुरू हुई होगी, देवताओं की संकल्पना शुरू हुई होगी। लेकिन अब ज़मीन पर रहने वाला आदमी बादल में रहने वाले को खुश करे तो कैसे करे, है ना? वह बहुत समझदार नहीं था, न ही वो बहुत होशियार था। उसने सोचा कि बादलों का देवता हमारे ही तरह होगा और खाने की चीज़ें पसंद करता होगा, इसीलिए वह कुछ मांस रख देता था या किसी जानवर की कुर्बानी करके छोड़ देता था कि बादलों में रहने वाला देवता, बादलों में रहने वाला देवता आ करके खा ले और खुश हो जाए। वह सोचता था कि इस उपाय से ओला या पानी बंद हो जाएगा। हमें यह पागलपन सा मालूम होता है क्योंकि हम मेह या ओले या बर्फ़ के गिरने का कारण आज के समय में जानते हैं, क्योंकि इन सब के पीछे तो वैज्ञानिक कारण होते हैं, ज्योग्राफिकल रीजन होते हैं। तो जानवरों को मारने से इसका कोई संबंध है नहीं। जानवरों को मार करके, जानवरों का बलिदान दे करके हम किसी देवता को खुश नहीं कर सकते।
लेकिन आज भी ऐसे आदमी मौजूद हैं जो इतने नासमझ हैं कि अब तक वही काम किए जाते हैं। दुनिया के कई देशों में, कई जगहों पर अभी भी बलि प्रथा चल रही है, है ना। तो स्टूडेंट्स, ये चैप्टर कि जातियां कैसे बनी होंगी, ये यहाँ पर ख़त्म होता है। मेरा चैनल है New Age Coaching, इसे आप लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और इस किताब के बाकी सारे चैप्टर्स जो आपके मन के बहुत सारे सवालों के जवाब दे सकते हैं, वो जानना हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए लेक्चर में। Happy learning with New Age Coaching.